सो गाइस मेरे स्मार्टफोन में इस वक्त super amoled display है वैसे, और ये सैमसंग नहीं है। <laughs> तो आपने देखा ही होगा तरह तरह के यहाँ पे एमोलेड्स आते हैं, P OLED, OLED, AMOLED, super AMOLED, super AMOLED plus. कुल मिला के मैं आपको स्टार्टिंग में बता दूं, ये सारी की सारी चीजें एक ही हैं। There are different range of AMOLEDs, जैसे कि हर चीज में वैरायटी होती है, कुछ वैसे ही मतलब हर चीज की क्वालिटी होती है। आप कम दाम में लेना चाहते हो तो कम क्वालिटी, ज्यादा दाम में लेना चाहते हो तो ज्यादा क्वालिटी, बट हर एक चीज सेम है। और हर एक रेंज में यहाँ पे एमोलेड में फर्क होगा, अलग अलग सुपर एमोलेड में फर्क होगा, अलग अलग पी oled में फर्क होगा। देखो यार, एलसीडी का सबको पता है, एलसीडी में पूरी स्क्रीन लिटअप हो जाती है, पीछे से सारा सारा जब करंट आता है सब पूरे पिक्सल्स ऑन हो जाते हैं, और जब करंट नहीं आता है तो पिक्सल सारे बंद हो जाते हैं। बट oled में क्या होता है, जब करंट पास किया जाता है जो जो पिक्सल्स ऑन होने चाहिए वही होते हैं, अपने हिसाब से एडजस्ट किया जाता है ऑटोमेटिक मैट्रिक्स सिस्टम में। यस, ये सारी चीजें सबको पता है। ये चीजें बनाती हैं एक OLED display, और OLED display में ये सारी चीजें जब होती हैं तो इससे बैटरी काफी सेव होती है। अब oled का यहाँ पे एलजी यूज करता था नाम, एंड oled और भी कईयों ने यूज किया। एक्चुअल में देखो oled है, oled को क्या किया सैमसंग ने, आगे एएम लगा दिया। जो मैंने आपको सिस्टम बताया ना, ऑटोमेटिक मैट्रिक्स सिस्टम, उसका एएम उठा के यहाँ पे लगा दिया। एलजी अच्छा भला है, oled यूज कर रहा था, बट सैमसंग को लगा कि नहीं हम थोड़ा सा मार्केटिंग करते हैं, तो वहां पर उन्होंने एमोलेड कर दिया एएम लगा के, डिस्प्ले वही थी। और सैमसंग ने एक और गेम खेला मार्केटिंग के लिए कि पैनल पर लगा के पेटेंट करवा दिया और बोला कि ये हमारा super amoled display है, ये सिर्फ हम ही यूज करते हैं, तो अब वो और कोई कोई यूज नहीं कर सकता, मार्केटिंग हो गई। बट अगर सुपर एमोलेड और oled डिफरेंट है तो दोनों में कलर्स का फर्क क्यों आता है, बताते हैं, रुको जरा।
सबर करो।
अच्छा एक चीज बता दूं आपको, एप्पल को भी सैमसंग ही अपनी डिस्प्ले प्रोवाइड करता है एंड वहां पे भी कलर्स का फर्क होता है। नाउ एक नई टर्म आ गई है, मोटोरोला ने यूज की p oled। ये वैसे नई नहीं है, ये ऑलरेडी एलजी भी यूज कर चुका है एंड पी ओलेड्स और भी स्मार्टफोन्स में लगते हैं, ऐसा नहीं सिर्फ मोटोरोला लिख रहा है। जो नॉर्मल एमोलेड डिस्प्लेस होती हैं, OLED डिस्प्लेस होती हैं, वो ग्लास के ऊपर बनी होती है, बट the thing is जो यहाँ पे p oled है वो प्लास्टिक की होती है। अब प्लास्टिक होने का फायदा क्या होता है, ग्लास से वो थोड़ा पतला और है, यानी कि थिन डिस्प्ले बनेगी, एंड ऑल्सो वो फ्लेक्सिबल भी होता है, हम अपने फोल्डेबल स्मार्टफोन्स में भी लगा सकते हैं। ग्लास तो मुड़ेगा नहीं, टूट जाएगा, प्लास्टिक मुड़ सकता है। तो डेफिनेटली जो ज्यादातर कर्व डिस्प्ले वाले फोन्स आते हैं या फिर हमारे पास जो फोल्डेबल फोन्स आते हैं उनके अंदर p oled लगी होती है, प्लास्टिक एमोलेड्स होती है उसके अंदर, बट क्वालिटी में फर्क क्यों आ रहा है, सैमसंग की बेस्ट क्यों लग रही है? तो यार यहां पर क्या होता है ना, हर रेंज में अलग अलग तरह की क्वालिटी मिल सकती है। अभी बात करता हूं मैं सैमसंग को बोलता हूं ऑर्डर दे रहा हूं, मुझे डिस्प्ले चाहिए, सैमसंग बोलेगा कितने की चाहिए और कितने की चाहिए, क्या रेंज का फोन बना रहे हो। अब मैं बोलूंगा बीस हजार की, तो वो उस हिसाब से देगा, चालीस हजार की वो उस हिसाब से देगा। यहाँ पे डिपेंड करता है कि मैं कितना खर्चना चाहता हूं और किस लेवल की मेरे को एमोलेड डिस्प्ले चाहिए। सेकंड चीज, यहाँ पे डिस्प्लेस को ट्यूनिंग करनी पड़ती है और एप्पल की ट्यूनिंग का सिस्टम अलग रहता है। सैमसंग अपने हिसाब से ट्यून करता है, एलजी अपने हिसाब से ट्यून करता है, रियलमी अपने हिसाब से ट्यून कर रहा है। इसलिए सबका जो रिजल्ट है वो एंड में थोड़ा सा डिफरेंट आता है। बट आप एक चीज जरूर देखना, कोई भी ब्रांड का फोन लोगे, आप जब वीडियोस देखोगे आपको हमेशा ही मजा आने वाला है, क्योंकि हर ब्रांड ये कोशिश करता है कि आप जब कंटेंट देख रहे हो वो आपको प्लीजिंग लगे, ताकि आपको लगे कि हाँ वो वाली एमोलेड बेटर है। और इस वक्त सैमसंग सबसे अच्छी ट्यूनिंग कर रहा है। अब रियलमी रिसेंटली है super amoled display लेकर आया था अपने फोन में, Xiaomi भी कर चुका है, तो वो कैसे हुआ, पेटेंट कहाँ है? तो भाई ऐसा है, सैमसंग को एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ते हैं क्योंकि सैमसंग से हम ले रहे हैं और वो नाम यूज करना है। सैमसंग कहेगा रॉयल्टी भैया रॉयल्टी। तो अभी आप एक चीज तो समझ गए ना, p oled, oled, AMOLED ये सब एक ही चीज है। और एलसीडीज में भी अलग-अलग यहाँ पे अपनी वैरायटीज होती है, वैसे ही एमोलेड्स में। बट आपको पता है अगर आपको अपने फोन की इतनी अच्छी ट्यूनिंग नहीं लग रही है तो आपको पता ही होगा डिस्प्ले सेक्शन में जाके हम उसे एडिट कर सकते हैं, विविड, कूल, इवन की कस्टम। तो यहाँ पर अगर आपको ब्रांड का नहीं पसंद आ रहा तो आप अपनी मर्जी से कर लो कलर्स को ट्यून। एंड रिजल्ट ये है कि आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको ओवरऑल पैकेज देखना है फोन का वो कैसा है, सिर्फ डिस्प्ले को देख के कि वो p oled है या वो ग्लास oled है, वो क्या oled है, जी oled नाम भी सुना होगा, वो ग्लास के लिए होता है। आई होप आपको मैंने थोड़ा बहुत अच्छे से समझा पाया हूँ। अगर समझा दिया है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, नया नया चैनल है, आपको ये आगे बढ़ाना है, आपको ये बड़ी फैमिली बनानी है। कीप स्माइलिंग एंड uh, मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक कीप चेसिंग योर ड्रीम्स।